अपने बेबी के लिए feeding bottle लेने से पहले हमें बहुत सारी छोटी-छोटी पर इम्पोर्टेंट बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि हम उनके लिए सही feeding bottle चूज कर पाए और हमारा बेबी आराम से फीड कर पाए। एक बॉटल में दो मेन कंपोनेंट होते हैं, टीट और बॉडी। सबसे पहले बात करते हैं टीट की, जिसे हम निप्पल भी कहते हैं। टीट लेते समय हमें तीन बातों का ध्यान रखना चाहिए। इसमें सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है शेप। टीट दो शेप के आते हैं, नेचुरल और क्लासिक। नेचुरल टीट का शेप मदर ब्रेस्ट के शेप की तरह ही होता है, तो अगर आप अपने बच्चे को बॉटल का मिल्क दे रहे हैं और साथ ही साथ ब्रेस्ट फीड भी करा रहे हैं तो आपको नेचुरल टीट ही लेना चाहिए। अगर आपका बच्चा एक्सक्लूसिव बॉटल फीडिंग करता है तो आप उसके लिए क्लासिक टीट भी ले सकते हैं। ये नेचुरल टीट के कंपैरिजन में सस्ते भी होते हैं और इनकी लाइफ भी नेचुरल टीट के कंपैरिजन में थोड़ी ज़्यादा होती है। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो हमें टीट लेते समय ध्यान में रखना चाहिए वो है फ्लो स्पीड। टीट अलग-अलग फ्लो स्पीड में आते हैं, जैसे कि स्लो, मीडियम और फास्ट। अगर टीट का फ्लो बच्चे की डिमांड से कम होगा तो हमारे बच्चे को मिल्क सक करने में मुश्किल होगी, फिर या तो वो भूखा रह जाएगा या परेशान होकर रोने लगेगा। इसी तरह अगर टीट का फ्लो बच्चे की डिमांड से ज़्यादा है तो इतना मिल्क एक साथ हमारा बच्चा गल्प नहीं कर पाएगा, इस वजह से उसे खांसी भी आ सकती है। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम अपने बच्चे की एज के अप्रोप्रिएट सही फ्लो वाला ही टीट लें। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमें ध्यान रखनी चाहिए वो ये कि टीट हमेशा एंटीकॉलिक होना चाहिए। अगर टीट एंटीकॉलिक नहीं है तो फीडिंग के दौरान बॉटल में वैक्यूम बन जाता है, जिसकी वजह से हमारा बच्चा ठीक से मिल्क सक नहीं कर पाता और इस स्ट्रगल में मिल्क के साथ-साथ हवा भी बच्चे के पेट में चली जाती है, जिससे उसके पेट में दर्द होता है, जिसे हम कॉलिक भी कहते हैं। एंटी कॉलिक टीट होना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। एंटी कॉलिक टीट में एक वॉल्व होती है जिससे बॉटल के अंदर हवा आ जाती है और बॉटल में वैक्यूम नहीं बनता। इससे हमारा बच्चा आसानी से मिल्क सक कर पाता है और उसे कॉलिक जैसी भी कोई समस्या नहीं होती। इसलिए हमें हमेशा एंटी कॉलिक टीट ही लेना चाहिए। तो जैसा कि आपने देखा, बॉटल का टीट सेलेक्ट करना कितना आसान है, पर उससे भी ज़्यादा आसान आपको पता है क्या है? मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना।
आपको उसके लिए नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को क्लिक करना है। इस तरह आप मेरे चैनल को तो सपोर्ट करेंगे ही करेंगे, साथ ही साथ ऐसे बहुत सारे इंफॉर्मेटिव वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो अब बात करते हैं बॉटल की बॉडी की। बॉटल की बॉडी सेलेक्ट करते समय भी हमें तीन बातों का ख्याल रखना चाहिए, जिसमें सबसे पहला है बॉटल का मटेरियल। बॉटल जनरली चार टाइप के मटेरियल में आती है, प्लास्टिक, सिलिकॉन, स्टील और ग्लास। इनमें से सबसे कॉमन है प्लास्टिक। प्लास्टिक बॉटल हल्की होती हैं, सस्ती होती हैं और जल्दी टूटती भी नहीं। लेकिन प्लास्टिक बॉटल चूज करते समय हमें विशेष ध्यान रखना चाहिए कि बॉटल हमेशा food grade BPA free plastic material की ही बनी हो। पर बीपीए फ्री होने के बावजूद भी प्लास्टिक बॉटल बाकी मटेरियल से कम सेफ होती हैं और रेगुलर यूज से इनमें माइक्रो स्क्रैचेस भी पड़ जाते हैं जिनमें बैक्टीरिया ग्रो हो सकते हैं, और इसलिए हमें प्लास्टिक बॉटल को three months to max six months के अंदर रिप्लेस कर देना चाहिए। तो अब बात करते हैं Silicon Bottles की। Silicon Bottles plastic bottle के कंपैरिजन में ज़्यादा सेफ होती हैं। Silicon Bottles सॉफ्ट और फ्लेक्सिबल होती हैं। ये एक्सपेंसिव भी होती हैं, बट ये बॉटल्स ज़्यादा पॉपुलर नहीं हैं और आपको मार्केट में इनके ऑप्शंस भी कम मिलेंगे। तो अब बात करते हैं स्टील बॉटल्स की। दोस्तों, स्टील बॉटल्स बहुत ही सेफ होती हैं। ये थोड़ी एक्सपेंसिव भी होती हैं। स्टील बॉटल्स में प्लास्टिक बॉटल्स की तरह जनरली कोई मेजरमेंट स्केल नहीं होता। ये माइक्रोवेव सेफ भी नहीं होती। बट अगर आपको इन छोटी-छोटी बातों से कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता तो आप स्टील बॉटल ले सकते हैं। ये आपके बच्चे के लिए एक बहुत ही अच्छी चॉइस है। तो अब बात करते हैं ग्लास बॉटल्स की। दोस्तों, ग्लास बॉटल को आप सालों तक यूज़ कर सकते हैं। बस आपको ग्लास बॉटल को गिरने से बचाना है ताकि वो टूटे नहीं। ग्लास बॉटल को आप माइक्रोवेव में यूज़ कर सकते हैं। इनमें मार्किंग स्केल भी होता है और इनमें मिल्क का स्मेल और टेस्ट भी बिल्कुल चेंज नहीं होता। ग्लास बॉटल का नेगेटिव यही है कि ये गिरने पे आसानी से टूट जाती हैं। ये थोड़ी भारी भी होती हैं और थोड़ी एक्सपेंसिव भी। बट क्योंकि ग्लास बॉटल को आप लंबे समय तक यूज़ कर सकते हैं, इसलिए लॉन्ग टर्म में ये कॉस्ट इफेक्टिव पड़ती हैं। आप अपनी रिक्वायरमेंट और प्रेफरेंस के हिसाब से बॉटल का मटेरियल चूज कर सकते हैं। अगर मैं अपने बारे में बताऊं तो मैं अपने बेबी के लिए घर पे ग्लास बॉटल यूज़ करती हूँ और ट्रैवल के दौरान प्लास्टिक बॉटल यूज़ करती हूँ।
मैंने इंडियन मार्केट में अवेलेबल टॉप फाइव बॉटल्स का भी एक कॉम्प्रिहेंसिव वीडियो बनाया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसे चेक कर सकते हैं। तो मटेरियल के बाद बात करते हैं बॉटल के शेप्स की। बॉटल जनरली दो शेप्स में आती हैं, narrow neck and wide neck. Narrow neck bottles पतली और लंबी होती हैं, जिससे इन्हें हैंडल करना बहुत ही आसान होता है। वाइड नेक बॉटल्स का मुंह चौड़ा होता है, जिससे इनमें फॉर्मूला प्रिपेयर करना और इन्हें साफ करना बहुत ही आसान हो जाता है। और अब फाइनली बात करते हैं बॉटल के साइजेस की। feeding bottle जनरली दो साइजेस में आती हैं, 120 ml और 240 ml। आपको अपने बेबी के एज और डिमांड के अकॉर्डिंग सही साइज की बॉटल लेनी चाहिए। अगर आपका बच्चा तीन महीने से छोटा है तो आप उसके लिए 120 ml वाली बॉटल ले सकते हैं, और अगर आपका बेबी तीन महीने से बड़ा है तो आप 240 ml वाली बॉटल ले सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं कि Formula Milk को हमें कैसे और कितनी देर तक स्टोर करना चाहिए, तो इस टॉपिक पे मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुकी हूँ, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आइए एक क्विक रिकैप कर लेते हैं। जब भी आपको बच्चे के लिए feeding bottle लेनी है तो सबसे पहले आपको बॉटल का मटेरियल डिसाइड करना है। आपको अपने बच्चे के लिए प्लास्टिक बॉटल लेनी है, सिलिकॉन बॉटल लेनी है, स्टील या फिर ग्लास बॉटल लेनी है। बॉटल का मटेरियल डिसाइड करने के बाद आपको बॉटल का शेप और साइज डिसाइड करना है। आपको वाइड नेक वाली बॉटल चाहिए या नैरो नेक वाली, और आपको 120 ml वाली बॉटल चाहिए या 240 ml वाली। फिर इन सेलेक्टेड बॉटल्स में हमें वो टीट लेना है जिसका शेप और फ्लो हमारे बच्चे की एज और रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग हो, और साथ ही साथ ये वेरीफाई भी कर लें कि टीट हमेशा एंटीकॉलिक होना चाहिए। मैंने हर मटेरियल में कुछ सेलेक्टेड बेस्ट सेलिंग बॉटल्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप उसे चेक कर सकते हैं। और हाँ, बॉटल कोई भी हो, आपको उसे अपने बच्चे को फीड कराने से पहले हर बार अच्छे से धोना है और स्टरलाइज करना है, स्पेशली अगर आपका बच्चा छः महीने से छोटा है। प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आप अपने बच्चे के लिए कौन सी बॉटल यूज़ कर रहे हैं। मुझे आपके कमेंट पढ़ना बहुत ही अच्छा लगता है। आई होप कि इस वीडियो में आपको अपने बच्चे के लिए सही बॉटल चूज करने में हेल्प मिली होगी। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक दीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching. I will see you in the next video. Bye bye.